हेलो दोस्तों, आज हम यहाँ पर बात करने वाले हैं एक पर्टिकुलर स्टॉक से रिलेटेड जिसका नाम है Exchange Solutions Limited. Exchange Solution Limited company करती क्या है, क्यों इस शेयर से रिलेटेड वीडियो बनाई जा रही है, वो सब चीज का जवाब आपको यहाँ पर इस पर्टिकुलर वीडियो में मिलता हुआ नजर आएगा। तो वीडियो में आगे बढ़ेंगे, जानेंगे इस पर्टिकुलर शेयर से रिलेटेड इसके टेक्निकल जानेंगे, क्या यहाँ पर टेक्निकल बन रहे हैं, आ, सब कुछ जानते हुए नजर आएंगे। बट उससे पहले हमेशा की तरह आपसे रिक्वेस्ट रहेगी कि आप हमारे channel I am small cap investor को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को हिट करिए, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करें। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन है नहीं, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करना और चीज़ों को सीखने पे ध्यान देना है। चीज़ों को सीखने पे ध्यान देंगे तो पैसे आज नहीं तो कल डेफिनेटली बनते हुए नजर आएंगे। ये मेरा खुद का पर्सनल एक्सपीरियंस है तो मैं आपको यहाँ पर बता रहा हूँ। बाकी सीखना कैसे है तो सीखने के लिए वीडियोस बनाई जाती है, जाके देखिए, यहाँ पर अलग-अलग वीडियो बनाई जा रही है। बाकी आप चाहो तो बारीकियां सीखनी है कि क्यों, क्या, कैसे, किस लिए शेयर भागते हैं, कब लेना चाहिए, कब बेचना चाहिए, वो सब चीज़ जानना चाहते हैं तो basics to advance technical research, fundamental, कब लेना है, कब बेचना है, क्यों लेना है, क्यों बेचना है, किसके लिए लेना है, किसके लिए बेचना है, कौन से शेयर भागेंगे, कौन से शेयर गिरेंगे, सब चीज़ यहाँ पर बताई जाती है। बेसिक्स टू एडवांस कोर्स है, double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven, दोनों नंबरों को सेव कर लीजिए, ठीक है। और कोर्स पच्चीस हजार रुपये का है, आप काफ़ी लोग आप कहेंगे महंगा है, बट एक बार बात करके देखिए, इसका भी सॉल्यूशन मैं आपको बता दूंगा। थ्री मंथ्स की hand holding strategy use in stock market, online note सब कुछ दिया जाएगा। इस कोर्स को करने के बाद बस एक साल का एक्सपीरियंस ले लीजिएगा, ठीक है ना, आपको खुद पता चल जाएगा किस तरीके से मार्केट वर्क करती है। आगे बढ़ते हैं, ठीक है। और किसी को साथ में काम करना है, पोर्टफोलियो बड़ा है, तीन लाख, पांच लाख, पचास लाख, एक लाख, दो लाख, तो इन नंबरों पे कांटेक्ट करो, साथ में मिलके हम काम भी कर सकते हैं। हम बात कर रहे हैं Xchanging Solutions Ltd कंपनी करती है। Company is an IT service provider with operations in India and international presence, है ना। यहाँ पर हम बात कर रहे हैं यूएसए, सिंगापुर, यूके और अलग-अलग ग्लोबल में यहाँ पर ये प्रेजेंट है। ये कंपनी IT से रिलेटेड काम करती है। सर्विस ऑफरिंग की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कंपनी यहाँ पर wide range of IT service यहाँ पर प्रोवाइड करती हुई नजर आती है। इनका बीपीओ भी है, IT source है, मॉडर्न वर्क प्लेस है, है ना। आ, बात करें इंटरनेशनल प्रेजेंस की, सेवेंटी प्लस कंट्रीज में यहाँ पर काम कर रही है। और फाइनेंशियल ट्वेंटी ट्वेंटी टू में यूएसए से लगभग सिक्सटी थ्री परसेंट की रेवेन्यू हुई थी। वो मोस्टली सभी जितनी भी हमारी IT company है वो वैसे ही करती है, क्योंकि सारा का सारा बिजनेस आउटसोर्स करते हैं। क्लाइंट की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये इनके कुछ क्लाइंट यहाँ पर नजर आ रहे हैं, ठीक है। कस्टमर का कंसंट्रेशन की बात कर सकते हैं तो वो भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। Promoter of the company, liquidity, वो सब चीज़ यहाँ पर आप एक बार पढ़ लीजिए तो आपको एक आइडिया लग जाएगा कि कंपनी करती क्या है, किस तरीके से यहाँ पर काम कर रही है।
बात करते हैं यहाँ पर कंपनी से रिलेटेड और चीज, तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले मार्केट कैप, कंपनी का मार्केट कैप है 1527, मतलब क्या है 1527 करोड़ रुपए की कंपनी है, तो स्मॉल कैप है। स्मॉल कैप की जब भी बात करूं तो एक चीज याद रखिएगा कि जब शेयर भाग रहा है तो आपको अच्छे खासे रिटर्न दे रहा है, इसमें कोई दो राय वाली बात नहीं है। पर जब शेयर गिरेगा ना तो यही आपको पता चलेगा कि ढाई सौ, ढाई सौ, तीन सौ, तीन सौ रुपए वाला स्टॉक आठ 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 रुपए पे आके, है ना, और कंसोलिडेशन करके आप अभी तक काफी लोगों के तो भाव नहीं आए होंगे, ठीक है ना, और सालों से ये शेयर चले नहीं है। तो इस चीज को भी हमेशा ध्यान में रखना है। इसलिए हमेशा कहता हूं कि सही टाइम पे एंट्री और सही टाइम पे एग्जिट होना बहुत जरूरी है। अगर आप सोचोगे कि लॉन्ग टर्म रखूंगा तो आपको पता चलेगा एक दिन आ रहा है शेयर आपका करेक्ट हो गया सत्तर परसेंट और दस साल तक चला नहीं है और फिर उसके बाद चलता हुआ नजर आ रहा है, तो फिर क्या आपके पैसे बन पाएंगे उतने जितना आप सोच रहे हो। इसलिए सही टाइम पे लेके सही टाइम पे बेचना वो जरूरी है, वो ही मैं आप चीजें बार बार बताता हूँ, वो हम यहाँ पर अपने कोर्स में सिखाते हैं। बात करें और चीज की तो यहाँ देखिए पी वन ट्वेंटी फोर का है, इंडस्ट्री का पी थर्टी फोर का है, तो पी बहुत ज्यादा महंगा है, इस चीज को भी थोड़ा सा हमें अपने माइंड में रखना है, ठीक है। और जब बुल मार्केट आती है ना तो पी मोस्टली महंगे होते ही है। यहाँ पर देखिए R O C R O E, तो यहाँ पर R O C R O E बड़ी कम है, इस चीज को भी देखना है, कोई प्लेजिंग नहीं है। चौबीस रुपए का यहाँ पर इंट्रेंसिक वैल्यू है, बुक वैल्यू 46 का है, उससे ज्यादा यहाँ पर यहाँ पर शेयर चल ही रहा है। 177 का इसने अभी हाई लगाया था, बाईस रुपए का, बाईस परसेंट का डिविडेंड भी देता है। दस दस रुपए की यहाँ पर फेस वैल्यू के हिसाब से ये शेयर यहाँ पर ट्रेड कर रहा है। अब आगे बढ़ते हैं और जानते हैं, तो यहाँ पर हम देखेंगे तो यहाँ पर देखिए कंपनी के नंबर, ये कंसोलिडेट नंबर है, कंपनी के जो नंबर है बिल्कुल फ्लैट नजर आए है, ऐसा कुछ खास चमत्कारी यहाँ पर होता हुआ नजर नहीं आया, ठीक है ना। तो चमत्कारी होना बहुत जरूरी है, चमत्कारी इन द सेंस कि कंपनी के रेवेन्यू तो एटलीस्ट बढ़े, चालीस से पैंतालीस हो, पैंतालीस से पचास हो, पचास से पचपन, साठ, तभी जाके हमें कंपनी में दम दिखाई देता है कि कंपनी अच्छा खासा काम कर सकती है, ठीक है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट की बात कर रहे हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी आ, सेम ही रहा है, है ना। नेट प्रॉफिट भी लगभग लगभग सेम रहा है, बल्कि काफी बार तो बीच में यहाँ पर हुआ है कि इनका जो नेट प्रॉफिट है वो भी यहाँ पर नेगेटिव में आता हुआ दिखाई दिया है, तो इस चीज की तरफ भी आपको ध्यान देना है। दूसरी बात करें हम ईयरली बेसिस पे, तो ईयरली बेसिस पे कंपनी का परफॉर्मेंस आप देख सकते हैं, ठीक है, बल्कि घटता हुआ नजर आया। शेयर के गिरने का पीछे एक रीजन यही है कि यहाँ पर, यहाँ पर आप देखेंगे कंपनी अच्छा खासा दो हज़ार पाँच में शायद अच्छा काम किया होगा, ठीक है, आईपीओ वगैरह आया तो भागा, उसके बाद लगातार नीचे आया और अभी तक रिकवर नहीं हो पाया, तो इसके पीछे का रीजन है आप देखेंगे ना तो कंपनी की जो सेल्स है लगातार गिरती हुई नजर आई है, ठीक है, अभी तक गिरती हुई नजर आई है, अभी तक ऐसा कुछ हुआ नहीं है कि शेयर सेल्स बढ़ी है। जहां पर कंपनी अच्छा खासा प्रॉफिट कर रही थी वहां पर प्रॉफिट भी गिरता हुआ नजर आया। तो जब चीजें ही गिर रही है तो शेयर कहाँ से उठेगा, उस चीज को भी आपको ध्यान में देना है। रिजर्व्स की बात करें, रिजर्व्स कंपनी के बढ़ते हुए नजर आए हैं अच्छे खासे, ठीक है। यहाँ पर बोरोइंग ना के बराबर है। कंपनी की बात करें कैश की तो कंपनी का तीन सौ तिरसठ करोड़ रुपए का कैश भी पड़ा हुआ है, पॉजिटिव कैश फ्लो नजर आता है। और बात करें प्रमोटर्स की तो प्रमोटर्स 75% के शेयर लेके बैठे हुए हैं, एफ I D I ना के बराबर है। और पब्लिक की बात करें 24% के शेयर, उनमें से कतरा फाइनेंस लिमिटेड ने 2.7% की होल्डिंग लेके यहाँ पर रख रखी है। और चीजों की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बाइंग सेलिंग यहाँ पर चलती ही रहती है। तो प्रमोटर्स होल्डिंग यहाँ पर अच्छी है, इसी पे यहाँ पर अच्छा है। बाकी कंपनी हम बात करें फ्लैट ही रिजल्ट आया है, ऐसा कुछ खास आया नहीं है। यहाँ पर कंटिन्यूअस बेसिस पे रिजर्व्स बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। यहाँ पर आप देखोगे ना कंपनी कंपनी डिविडेंड अच्छा देती है। 2023 में भी पंद्रह रुपए का एक डिविडेंड दिया, 2024 में यहाँ पर इंटरिम डिविडेंड दे चुकी है, है ना। यहाँ पर देखिए पंद्रह रुपए का, तो क्या डिविडेंड यहाँ पर अच्छा मिलता हुआ नजर आ रहा है। साल में ही आप देखोगे तो लगभग तीस रुपए का डिविडेंड दे चुकी है, जो पूरा फाइनेंशियल ईयर होता है। अब चार्ट की बात करें, देखिए फाइनेंशियल्स तो कुछ खास यहाँ पर नजर नहीं आ रहे, ठीक है, और शेयर भी यहाँ पर महँगा नजर आता है। बट बात करें यहाँ पर कंपनी के चार्ट की तो चार्ट कुछ कहता हुआ नजर आ रहा है, तो उसी के बेस पे यहाँ पर वीडियो बनाई जा रही है। और यहाँ पर जो बताने का आपका मेरा मकसद है वो वही है जो मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ। तो हम बात करेंगे यहाँ पर कंपनी के चार्ट से रिलेटेड, बट उसके पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि I am small cap investor channel को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करिए। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन हम दे नहीं रहे हैं, सिंपली लेवल है जो मैं अपने तरीके से आपको बताता हुआ नजर आ रहा हूँ। आपको अच्छा लगे तो आप उनकी तरफ गौर फरमा सकते हैं, अदरवाइज आप अपनी खुद की स्टडी करें और अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से पूछें। बाकी हम आगे बढ़ते हैं और किसी को सीखना है इन नंबरों को नोट कर लीजिए, यहाँ पर आप सीख सकते हैं, साथ में काम करना है तो इन नंबरों पर कॉन्टेक्ट करो, साथ में काम भी कर सकते हैं। बात करते हैं हम यहाँ पर एक्सचेंज की, ठीक है। यहाँ पर Xchanging Solutions की हम बातें कर रहे हैं, तो Xchanging Solutions में आप देखोगे तो शेयर लगभग गिरता हुआ नजर आया और एक कंसोलिडेशन फेज से है ना निकलता हुआ नजर आ रहा है। और जैसे कि मैं हमेशा बताता हूँ कि कुछ स्टेजेस होती है, स्टेजेस में काम होते हैं, तो ये शेयर स्टेज टू में यहाँ पर चलता हुआ नजर आ रहा है, ठीक है। बट यहाँ पर एक गैप डाउन भी हुआ है जो कि अच्छी बात नहीं होती, तो चीजें यहाँ पर और शायद नीचे आती हुई दिखाई दे सकती है, तो ये भी एक चीज है, ठीक है। दूसरी बात अगर हम यहाँ पर बात करें तो यहाँ पर ये शेयर मल्टी ईयर ब्रेकआउट यहाँ पर देता हुआ नजर आया है। इस चीज को भी आप देख सकते हैं कि यहाँ पर ये जो शेयर है 140 के ऊपर यहाँ पर जाता हुआ नजर आया था, ठीक है। और अभी आप देखोगे तो एक सपोर्ट की तरफ ही यहाँ पर एक सपोर्ट लेता हुआ नजर आ रहा है। अगर ये शेयर यहाँ से बढ़ता है, है ना, ऊपर की तरफ जाता है, तो यहाँ पर लगभग दो तीन रुपए का यहाँ पर एक रिस्क रहेगा, ठीक है। और ऊपर की बात करें तो जैसे ही ये निकलना शुरू करता है तो यहाँ पर एक बड़ा कप विद हैंडल पैटर्न का ना, यहाँ पर आप देखोगे तो यहाँ पर एक बड़ा कप विद हैंडल पैटर्न बनता हुआ नजर आ रहा है। और उसके बेसिस पे आप देखोगे तो एक टारगेट निकल के आएंगे जो कि इस शेयर को अच्छे खासे रिटर्न दिलाता हुआ नजर आ सकता है। बट उसके लिए आ, पहली बात तो बुल मार्केट है ना, बुल मार्केट में फंडामेंटल मोस्टली यहाँ पर वर्क करते नहीं है, क्योंकि अगर आप देखोगे भेल एक कंपनी है, ठीक है, जिसके फंडामेंटल आप देखोगे तो आप उस शेयर को लोगे नहीं, बट आप देखोगे आज भी तेरह परसेंट भागा है और अपना फिफ्टी टू वीक हाई पे चलता हुआ नजर आया है। तो आप वही चीज़ की बात कर रहे हैं कि फंडामेंटल कभी कभी नहीं चलती, ठीक है, बट स्टिल ये शेयर मुझे अगर यहाँ से देखे तो ये शेयर लगभग लगभग तीन सौ रुपये की तरफ आना जाता हुआ दिखाई दे रहा है, और हाई की भी बात करें तो तीन सौ पैंसठ का अट्ठावन के आसपास का हाई भी है। तो शेयर अच्छा खासा भागता हुआ नजर आ सकता है, है ना, नजरें आप जमा सकते हो, बट फंडामेंटली इतना स्ट्रांग नजर नहीं आता ये शेयर, और टेक्निकली थोड़ा सा साउंड नजर आता है, ठीक है। तो यहाँ पर अपने रिस्क रिवॉर्ड रेशो के हिसाब से देखिएगा, है ना, और अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी, मेरे कहने पर बाय बाई नहीं करना, किसी और के कहने पर बाय नहीं करना, अपने हिसाब से आपको चीज़ों को देखना है और उसके हिसाब से आपको एक्ट करना है, ठीक है। तो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा, शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट करिएगा और इन नंबरों को नोट करके साथ में काम कर सकते हो और ये कोर्स कर सकते हो, सीख सकते हो, है ना, कि आप किस तरीके के स्टॉक्स में एंट्री करके पैसा बना सकते हो। So thank you so much, God bless.